हलो एन वेल्कम टू मैं चैनल आज इस वीडियो में मैं आपको एक इंपोर्टेंट चीज के बारे में बताऊंगा जो प्लांट की ग्रोथ से रिलेटिड है तो इसलिए वीडियो को ध्यान से देखें और वीडियो को एंड तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे और जो ही ये पॉइंट बता रहो मैं आपको इसका कोई भी ध्यान नहीं देता और कोई इसको बताता भी नहीं है किसी को पर मैं आपको बताता हूँ जैसे कि आप देख सकते हैं इन दोनों प्लांट की ग्रोथ में तो इस वाले प्लांट की ग्रोथ तो बहुत अच्छी और इस वाले में देखिए एक भी प्लांट नहीं हो गया ऐसा तो इसकी देखिए ग्रोथ तभी अच्छी है और इसकी ग्रोथ इतनी कम हुई है क्योंकि जो ये प्लांट होते हैं ये जो हमारा में प्लांट होता है उसको सारा नूटिशन ले लेते हैं जिससे जो हमारा प् इससे आपकी प्लांट की ग्रोथ भी अच्छे होगी और जो इसको proper nutrition मिलना चाहे वो भी उसको proper मिलेगा और अब हम इनको धीरे धीरे करके remove कर लेते हैं पर जैसे कि हम ऐसे remove कर रहे तो इनकी पत्या निकल जारी है और जड़ जमीन के अंदर रह जारी है तो ये फिर उग जाएंगे और फिर हमारे प्लांट का nutrition लेने लगेंगे तो इससे बड़ी हम गुड़ाई करते हैं इनकी ये देखे ऐसे करके जिससे जो इनकी जड़ है वो पूरी जमीन से बहार निकल जाएगी ये देखे और जो हमारे प्लांट की जो soil है उसकी हम पूरी अच्छे तरह से गुड़ाई कर लेंगे और फिर कुछ दिन बाद इसमें fertilizer डाल देंगे जिससे जो हमारे प्लांट को nutrition अच्छा मिले और उसकी growth अच्छी होए गर वीडियो आपको informative लगे तो keep supporting and thank you for watching